Hi everyone, welcome back to my YouTube channel MyCodeWorks. I am Maina Shukla, you watching your tech and coding channel MyCodeWorks. So let's start guys. I'm going to continue this Java for beginner playlist in Hindi. तो हम आज इस प्लेलिस्ट को कंटिन्यू करते हैं। मैंने बीच में छोड़ दिया था और चाहता हूँ मैं इसको प्लेलिस्ट को पूरा कंप्लीट करूँ। तो we are going to learn about loops in Java and आज का टॉपिक loops पे रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड अगर आपने अभी तक ये सारे वीडियोस नहीं देखे हैं then please go through it. And मैंने ऑलरेडी इन डिटेल में सारी चीज़ें समझाई है अभी तक, जितने भी टिल ऑपरेटर्स आप देख सकते हैं यहाँ पे, and then go through it and come back for loops. अगर आप ऑलरेडी देख चुके हैं तो loops का कंटिन्यू कर सकते हैं video. So let's get started guys. I have already open Eclipse my work space, right. तो Eclipse आपके पास आईडी होना चाहिए and then we can start either Eclipse और IntelliJ any और V S Code, any of them will find. तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, basically we are going to create a class first, then we will talk about loops. तो मैं एक loops करके नाम का एक java क्लास फाइल बना लेता हूँ and then I will initialize with the public static void main. और यहाँ पे हमारा एक java का क्लास बन गया जिसका नेम हमने loops रख दिया है। सो, अभी इससे पहले मैं स्टार्ट करूँ, मैं loops के बारे में बताना चाहता हूँ। बेसिकली loops क्यों है इंपॉर्टेंट अपने इसमें, right, why it is there in the programming world, right. तो अगर कोई चीज़ें हमें बेसिकली ये कोई भी चीज़ को रिपीटेटिवली काम करने को बोलता है, लाइक अगर सपोज हमें एक लाइन प्रिंट करना है तो हम एक लाइन इजी कर सकते हैं। अगर suppose hundred of line print करना है एक ही स्टेटमेंट को, तो आप हंड्रेड बार उस प्रिंट स्टेटमेंट को लिखोगे and it will be very hectic task and this इसकी वजह से सारा हमारा जो कोड का कोड बेस रहेगा उसका साइज हैवी हो जाएगा एंड एफिशिएंट नहीं रहेगा code. So in order to make it short and efficient, our code should be efficient. इसकी वजह से loops का कंसेप्ट आया जहाँ पे हम बस दो लाइन के अंदर अपना जो भी हंड्रेड ऑफ स्टेटमेंट या एन नंबर ऑफ स्टेटमेंट भी कोई भी चीज़ आप प्रिंट कर सकते हो, कितनी भी टाइम्स आप प्रिंट कर सकते हो। So will talk about that thing in this today session. तो मैं आपको सबसे पहले दिखा दूं क्यों loops की इंपॉर्टेंस है यहाँ पे। सो सपोज मेरे को प्रिंट करना है system dot out dot print L N subscribe my code, okay. तो एक बार तो मैं प्रिंट कर सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, मैं एक बार प्रिंट कर सकता हूँ, इसको सेव करता हूँ एंड रन करते हैं, राइट। तो एक बार मैं प्रिंट कर सकता हूँ, कोई बात नहीं है। I can make it someone said no, इसको आप पांच बार प्रिंट करो, ओके। चलो पांच बार प्रिंट करते हैं, इसको पांच बार प्रिंट कर देते हैं, राइट। मैं पांच बार इसको लिख दिया, नहीं पांच बार भी नहीं, हमको अभी करना है, हमको इसको बीस बार करना है। तो I can make it twenty, right, also just copy paste copy paste, I can make it right twenty. ये ट्वेंटी बार भी प्रिंट कर देगा। बट आपको नहीं लगता कि हम इसको शॉर्ट बना सकते हैं? ये अगर ऐसे हमें थाउजेंड बार लिखना पड़े तो थाउजेंड ऑफ लाइन हमें कोड लिखना होगा, वो बिल्कुल भी सही नहीं है प्रोग्राम के वर्ल्ड में। सो, हम क्या करेंगे, will try to reduce this number of statements in loop way. तो अब हम क्या करेंगे, लूप का यूज करेंगे। तो बेसिकली हमारे पास तीन टाइप के loops हैं। So I will make this as I will remove this, तो मैं इसको रिमूव करता हूँ, loops के बारे में बताते हैं आपको। तो सपोज आपको प्रिंट करना है, let me talk about types of loop, types of loop, okay. तो यहाँ पे हमें लूप है जो टाइप की लूप है, एक है for loop, while loop, do while loop and enhanced loop, enhanced for loop in simple I can say. तो यहाँ पे एक्चुअल के जो मेन for loops है, टाइप ऑफ loops में जो आते हैं तीन ही है, जो for लूप है एंड while loop है एंड do while loop है। And again we have one more loop that is enhanced loop, that's a syntax difference only. तो will talk about all of them now. तो यहाँ पे इतने सारे क्यों है, right? So will talk about the syntaxes and all everything. तो इसको मैं क्या क्या करता हूँ, कमेंट आउट करता हूँ के लिए। ओके, मैं अभी कमेंट आउट करता हूँ and will talk about for loop as of now. तो for लूप का जो कंसेप्ट है ना, मैं इसमें सिंपल से इसका सिंटेक्स बताता हूँ, इनिशियलाइज कैसे करते हैं for लूप को। I N I T I L I Z A T I N, initialization, initialization condition and increment decrement. So basically इसका जो for लूप का मेन सिंटेक्स है वो ऐसे है। तो initialization, condition, increment, decrement all about. तो यहाँ पे क्या होंगे, अब हम इसका एक्चुअल का जो लिखना होगा, हमें कोड कैसे लिखना होगा। सपोज there is a, मेरे को प्रिंट करना है माई कोड वर्क्स जो था, subscribe my code works five times मेरे को प्रिंट करना है, तो मैं कैसे करूंगा for लूप के थ्रू। अब हम क्या करेंगे, सिंपल सा print five times my subscribe my code works using loop, right. हम लूप के थ्रू इसको प्रिंट करेंगे पांच बार, मतलब five times, right. So what we are going to do, we are going to use for loop. So how I will do, so initialization, right? Initialize means we are going to initialize from which condition, कहां से कहां तक, will talk about that, okay. तो मैं चाहता हूं कि मेरा जो है काउंटर, मेरा जो counter int I means kind of counter ही बोल सकते हो या काउंट आप बोल सकते हो, count count equals to one. मैं चाहता हूं कि मेरा जो काउंट है वन से स्टार्ट हो और काउंट तब तक कंडीशन में देंगे, मतलब कहां तक हमें जाना है, राइट, एक कंडीशन होना चाहिए स्पेसिफिक। तो काउंट जब तक इक्वल्स टू फाइव ना हो जाए तब तक क्या करना है, काउंट को बढ़ाते रहना है, काउंट को प्लस प्लस कर देना, इंक्रीमेंट, इसको हम बोलते हैं इंक्रीमेंट। अब हमें क्या करना होगा, हमें करना होगा प्रिंट स्टेटमेंट यूज करना होगा, system dot out dot print L N print L N and subscribe my code works. So हम यहाँ पे प्रिंट एल एन जो है एक सिस्टम जो है एक ही बार लिखे और क्या करेगा ये बेसिकली मैजिक देखना चाहोगे आप इसका, तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसको सेव करेंगे, रन करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे पांच बार माई कोड वर्क्स प्रिंट हो चुका है, सब्सक्राइब my code works, एक दो तीन चार पांच। मैंने तो यहाँ पे एक ही स्टेटमेंट लिखा है बट ये पांच बार किया। इसके पीछे का जो मेन मैजिक है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। Means we are going to start count with one, तुम एक से स्टार्ट करो तब तक चलो, तब तक एक एक बढ़ाते जाओ। ये count plus plus means count equals to count plus one. Count count जो है ना इसको हम इस, इस वे से भी लिख सकते हैं, count equals to count plus one, this is count plus plus also. तो अगर मैं इसको ऐसे सेव करके मैं रन करता हूँ, मेरे को सेम ही मिलेंगे काउंट, पांच ही मिलेंगे। तो इसका मतलब है कि एक से स्टार्ट करो तब तक काउंट को बढ़ाते रहो एक से, जब तक काउंट जो है काउंट का जो काउंट है वो पांच ना हो जाए। तो हमें पांच बार ये तो बढ़ेगा बढ़ेगा, बट उसके अंदर हम कुछ एक्सेस कर रहे हैं। This is what the line. यहाँ पे जो इसके for लूप के अंदर जो होंगे वो हमारे एक्शंस होंगे, लॉजिक वहाँ पे लिखे होंगे, उसके हिसाब से हमारा जो काम होगा, कोड होगा, हम प्रिंट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, पांच बार रन करो और पांच बार ये चीजें काम करो। एक काम करो क्या कि इस सब्सक्राइब my code works को प्रिंट कर दो। तो ये था for लूप के बारे में। ऐसे हम क्या कर सकते हैं, हम कर सकते हैं कि नंबर ऑफ जो नंबर हमें एक से हंड्रेड तक प्रिंट करना है नंबर, राइट, तो हम वन टू थ्री करके तो कर नहीं सकते, तो हम क्या करेंगे for लूप यूज करेंगे। हमें क्या करना होगा, आई जो है टू से करना स्टार्ट या वन से स्टार्ट कर सकते हैं, I less than equals to hundred I plus plus, okay. क्या करना होगा, system dot system dot out dot print L N नंबर, यहाँ पे हम इसे प्लस और आई यहाँ पे दे देंगे। अब ये क्या करेगा बेसिकली, ये जो है प्रिंट कर देगा वन से हंड्रेड तक, क्योंकि हमने कंडीशन उस हिसाब से दिया है। तो we can print this kind of things. ऐसे बहुत सारे लॉजिक्स मैं आपको बताऊंगा क्या क्या आप प्रोग्राम कर सकते हो प्रैक्टिस करने के लिए for loop. तो ये था for loop के बारे में। अगर कोई डाउट है तो please reach out in comment section, आप पूछ सकते हो कुछ भी डाउट है for loop के बारे में, क्या क्या हो सकता है, कैसे कैसे हो सकता है, अगर कुछ भी डाउट हो तो। Then will move to while loop. While loop अगर for loop कर सकते हैं then while loop, while मतलब क्यों है while loop, right? Simply ये क्वेश्चन आएगा। तो आप, मैं पहले while loop के बारे में बता देता हूँ क्या है while loop का सिंटेक्स कैसा है। While condition, T I N condition and action और स्टेटमेंट, what ever action, मतलब कोई भी लाइन यहाँ पे हो सकता है। तो while का जो सिंटेक्स है यहाँ पे आप देखोगे while and इसके अंदर कंडीशन है, उसके बाद जो भी होगा, जब तक ये कंडीशन ट्रू रहेगा तब तक ये स्टेटमेंट चलता रहेगा। While का मतलब ये है। तो यहाँ पे आप इजीली देख पा रहे हो डिफरेंस क्या है फॉर एंड while के लूप में, कि हमें for लूप में पता है कितना जो जो एग्जैक्ट नंबर हमें कितने नंबर ऑफ इटरेशंस पते हैं, कि मतलब हमें इतना नंबर ऑफ ये जो हमें पता है कि कितना बार हमको चलना है। बट while में हमें ये चीज पता नहीं है, हमें बस एक कंडीशन, जब तक ये कंडीशन ट्रू तब तक ये चीजें करना है आपको। We don't know the exact iteration, number of iteration हमें पता नहीं होता while loop में। तो this is the difference. For loop तब यूज करते हैं जब हमें पता हो कि कितनी बार हमें एग्जीक्यूट कराना है, तो then we we go for for loop. अगर हमें पता नहीं है कितनी बार एग्जीक्यूट कराना है, कितने बार स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराना है, कोड को रन कराना है, then we'll go for while loop. बस हमें इतना पता होना चाहिए कंडीशन जब तक सेटिस्फाई होता है तब तक ये काम करेगा। So this is the difference. Now will go to do while loop. Do while loop means क्या है यहाँ पे, do action and while condition. So ये do while loop का जो स्टेट सिंटेक्स है basically you can find out that do means पहले कुछ करो उसके बाद आप कंडीशन को चेक करो, means do first then check the condition, अगर it is satisfied then next again do the things. तो basically while and do while में सिंगल डिफरेंस is कि अगर कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो तो एक बार भी प्रिंट स्टेटमेंट, ये वाला स्टेटमेंट नहीं एग्जीक्यूट होगा। अगर do while use कर रहे हैं then the condition और statement that is written inside do will execute once even the condition is not satisfied और condition is false later on while checking. तो हमें क्या होगा, do while में एक बार स्टेटमेंट या जो कोड लिखा होगा डू में वो एक बार एग्जीक्यूट होगा ही होगा, बट while में ऐसा नहीं है। सो, अगर ऐसा आपको पता है कि अगर आपको कहीं ऐसा सिचुएशन आ गया, कहीं ऐसा लॉजिक चाहिए कि जहाँ पे हमें एक बार कोड का एग्जीक्यूट कराना है, then we can go for do while loop. तो I will show you print table of two using while loop. While loop तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, अभी के लिए मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ and then will use this while loop condition और while loop statement. तो हमें दो का टेबल प्रिंट करना है and how to initialize that I will initialize it here, number equals to two. Okay, so number equals to I should start with one, ये हमारा कंडीशन। अब यहाँ पे हमें कंडीशन तब तक रहना है, हमको दस तक का करना है, right. So until number is number is less than और equals to ten you have to keep executing this statements. तो हमें क्या करना है, हमें प्रिंट करना है system dot out dot print L N Okay, then what we can do is directly we can do two into number, okay, two into number, sorry, तो will get the number table of two. Okay, तो मैं इसको रन करता हूँ एंड क्या करना होगा इसके इनसाइड, तब तक इसको रन करना जब तक नंबर टेन ना हो जाए। तो नंबर तो इनिशियलाइज कर दिया हम आउटसाइड, अब हमें नंबर को बढ़ाना भी है ना। So what will do, number equals to number plus one या नंबर प्लस प्लस, सिंपली आप इसको नंबर प्लस प्लस भी कर सकते हो या number equal to number plus one. तो now will run it and मैं इन सब कोड को कमेंट आउट करता हूँ अभी के लिए, will run it. Okay, so यहाँ पे आउटपुट क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो आप, तो आप देख सकते हो टू का टेबल हमें प्रिंट करके आ गया है, दो four six eight ten and till twenty, because हमने क्या किया दस तक का हमको रखना है ten times, and if you start with one, two one two, two two four, like that it will go to ten times. So two into ten equals to twenty. So like that while loop also we can use. अब मैं आगे बढ़ता हूँ do while loop के साथ, साथ उसके बाद हम देखेंगे इनहेंस्ड for loop. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे while loop हम यूज कर चुके हैं, हम do while loop पे हम चलते हैं। Do while loop में बेसिकली क्या होगा मैं आपको दिखाता हूँ डिफरेंस do while loop का। सो, अभी क्या करना है हमें यहाँ पे, okay, so what we can do, do while loop int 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 I equals to ten, okay, so ten, okay, and then print print system dot out dot print print I I is less than five. So basically मैं यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ कि आ, क्या करो, आई को प्रिंट करो एंड कंडीशन हमें क्या क्या चेक करना है कि आई जो है वो लेस देन फाइव है क्या, तब तक करो जब तक I less than five हो। बट यहाँ पे आप देखो मैंने उल्टा कंडीशन दिया है। I mean I think मतलब ऐसा करके सोच रहा हूँ मैं यहाँ पे एग्जीक्यूट करने को आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक बार जो है यहाँ पे इस हिसाब से एक जो कंडीशन है इस हिसाब से हमारा जो कोड है एक ही बार एग्जीक्यूट होना चाहिए। So let's run it. Okay, तो मैं क्या करूँगा, इसको सेव करता हूँ, रन it. हमें दस मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि do do means what, first do it, first it will print, then it will check the condition. And if you see here, if you see here I is less than five, मतलब क्या I less than five है, नहीं है ना। सो it will यहाँ पे जो कंडीशन वो फेल हो जाता है, उसके बाद फिर नेक्स्ट बार करेगा नहीं। What I will do now, मैं क्या करूँगा, do and then मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, I equals to I minus I equals to I minus seven. Okay, what it will do, again it will print. तो अभी आप इसका आउटपुट प्रिंट कर सकते हो क्या, इसका आउटपुट क्या आएगा, it will print first ten and then it will print three. So let's check it, why ये माइनस माइनस होते जाएगा अंटिल, ओके while loop में चला गया ये। यहाँ पे कंडीशन ये है कि जब तक I less than five है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं I less than मैंने फाइव बना दिया और ये इनफाइनाइट लूप में चला गया। सो, एक बार और हमें करना होगा क्या, जब तक ये कंडीशन ट्रू रहेगा तब तक एग्जीक्यूट होता रहेगा, माइनस में जाता रहेगा ये कोड एंड इनफाइनाइट में जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे उस हिसाब से लिख दिया है। सो, कहने का मतलब ये है ओवरऑल कि अगर आप while loop को कंट्रोल नहीं कर पा रहे कंडीशन, तो आपका माइनस इनफाइनाइट लूप में चला जाता है। सो, आपका यहाँ पे do while loop में कहने का मतलब यह है कि do means whatever you want to do it, do it and then only check the condition. तो आप इस हिसाब से यहाँ पे कर सकते हो। अभी हम प्रिंट करेंगे वन से टेन तक। ओके, सो मैं यहाँ से आई करता हूँ एंड क्या करूँगा, I is less than till ten मैं कर देता हूँ यहाँ पे। क्या करूँ, प्रिंट आई करो and I equals to I plus plus कर दो यहाँ पे। तो अब ये क्या करेगा, एक से दस तक हमको प्रिंट करके दे देगा। मैं इसको सेव करता हूँ, रन करता हूँ। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको हमें प्रिंट एल एन करना होगा ताकि न्यू लाइन में प्रिंट कर दे। टेन आप देख सकते हैं यहाँ से वन से टिल टेन तक ये प्रिंट किया, राइट। अगर हम इसको लेस देन कर देते हैं तो तो क्या करेगा, आप कुछ समझ सकते हैं यहाँ पे क्या होगा इसका आउटपुट। इसको रन करते हैं एंड टिल नाइन तक ही जाएगा क्योंकि ये अभी यहाँ पे कर रहा है। अगर मैं आई को पहले करके प्रिंट करूँगा तो ये नाइन जो नाइन है ये टेन होके आएगा यहाँ पे, एंड वन नहीं टू स्टार्ट हुआ है। So so it's all about do while loop and while, ये बेसिकली मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया do while loop में क्या है कि आपको डू का पार्ट जो है सबसे पहले होगा एंड then condition check होगा। तो ये था do while loop के बारे में। Now will see about the enhanced for loop. तो इनहेंस्ड for loop में जो है एक हम एरे लेते हैं। एरे के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो हम आगे सीखेंगे वीडियो में। एंड then क्या करेंगे, वन टू थ्री फोर जो भी यहाँ पे, हाँ। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको प्रिंट करेंगे इनहेंस्ड for loop use करके। Int n equals to array whatever array we have and system dot out dot println n. So ये क्या करेगा, आपका जो यहाँ से वन बाई वन नंबर को पिक करेगा एंड इस वेरिएबल में स्टोर करेगा। उस वेरिएबल को हम इसके इनसाइड में प्रिंट कर रहे हैं। So basically for loop, enhanced for loop में क्या है, type variable and array, whatever array you have, either string array, integer array, whatever array you have, you have to pass it here and there should be a colon separated by them. तो ये बेसिकली इसमें से हर एक वैल्यू को पिक करेगा, इसमें असाइन करेगा एक वैल्यू, ये जो भी यहाँ पे करंट वैल्यू रहेगा वो वो यहाँ इसके अंदर आएगा, करंट उसके लूप के अंदर आएगा एंड उस नंबर के ऊपर हम इटरेशंस जो भी करना होगा, हमें एक्शन परफॉर्म करना होगा हम करेंगे। So this is all about for loop. अगर आपको प्रैक्टिस करना है for लूप के बारे में तो आप सो, अगर आपको प्रैक्टिस करना है for लूप के बारे में then आप सिंपल सा जा सकते हो यहाँ पे for लूप का जो है pattern pattern concept pattern to practice for loop loops. Okay, तो आप यहाँ पे जा सकते हो, बहुत सारे पैटर्न होंगे, आप प्रिंट करके इजीली आप for लूप के बारे में समझ सकते हो। मैं इमेजेस दिखा देता हूँ सिंपली, आप देख सकते हो कोई भी यहाँ पे लिंक। सो, आप उस पैटर्न को ट्राई करो कोड के थ्रू प्रिंट करने का, इन कंडीशंस यूज करो। एंड आगे के इस कोड में हम आगे के वीडियो में देखेंगे कि हम कंट्रोल करें कैसे करें कंट्रोल स्टेटमेंट एंड मतलब कंट्रोल स्टेटमेंट में जैसे ब्रेक हो गया, कंटिन्यू, इन सारों को, इन सारी चीज़ों को कैसे हम यूज करेंगे अपने कोड में ताकि हमें जो भी रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से अपना कोड हम प्रिंट करा सके या कर सके। तो अभी ये पता नहीं क्यों नहीं खुल रहा है, there is issue something. Java pattern program आप देख सकते हो यहाँ पे, बट let's see ये ओपन क्यों नहीं हो रहा, नो इंटरनेट, ओके समथिंग तो है इशू, यहाँ पे इंटरनेट नहीं है। Okay then will see. So अगर आपको देखना है what kind of pattern you can print, if you want to practice any for loop statement then you can try to print this kind of pattern. हम अगले वीडियो में ऐसे ही पैटर्न के ऊपर हम बात करेंगे एंड ट्राई करेंगे ऐसे पैटर्न को प्रिंट करने का ताकि सीख पाए for लूप को हम कैसे एग्जीक्यूट करेंगे एंड रन करेंगे। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कहीं पे भी डाउट है तो आप प्लीज रीच आउट करें कमेंट सेक्शन के थ्रू, एंड इंस्टाग्राम पे भी आप मेरे को डी एम कर सकते हैं अगर कहीं पे भी आपको डाउट है। I will try to help you out. Thank you for watching this video. Will meet in next video where we will solve all this pattern problem to practice this for loop and all.
मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thank you for watching this video. Please subscribe, hit like button and share with your friends who want to learn Java for beginner in Hindi.